ये एक Android phone का fast charger है और ये एक iPhone का fast charger है अगर आप इन दोनों को side by side देखोगे न तो ये iPhone का एकदम फुद्दू लगता है इसके सामने अब अभी के time पे Android में एक race दी लगी हुई है कि जादा से जादा fast charging और recently Xiaomi ने 200 प्लस वाट का charger लाँच किया है अब वहीं पे बहुत सारे creators जो है वो ट्रोल करते है iPhone को कि वो अभी भी 20W से जादा support नहीं करता अब इसके पीछे एक बहुत बड़ा reason है चलिए उसे मैं explain करता हूँ आप जब कोई भी smartphone को बहुत ही जादा वाट के charger से charge करते हो तो काफी heat up हो जाता है और heat जो है वो बहुत बड़ा दुश्मन है आपके battery के लिए आपके battery को वो damage कर सकता है उसे के साथ key components phone के और भी damage हो सकते है इसलिए आपने देखा होगा काफी सारे Android phones जो है inbuilt fans आ रहे हैं बहुत सारे phones में inbuilt copper vapor chambers भी होते हैं ताकि phone को ठंडा रख सके companies जो है वो अपने flagship phones में तो काफी जादा focus करती है बड़ जो mid-ranger जो budget वाले phones होते हैं उनमें ये cooling technology से डालती नहीं है जिसके वादद से आपके phone की battery जो है वो काफी जल्दी dead हो सकती है या आपके कोई भी key important जो component है वो भी बहुत जल्दी खराब हो सकता है